चंडीगर की जोन दो में 57 पार्किंग का जंबा संभालने ठेके द्वार द्वारा 6,45,000 की रकम ना दिये जाने का मामला विजिलेंस को नगड़ेगम के उन अफसरों पर कारवाई के लिए रखा गया है जिनोंने ठेकेदार को छूटती रखी है और उससे मंथली लाइसेंस वसूली नहीं की गई विजिलेंस को सीधे दी गई शिकायत में सैंस इनिंग एसोशियेशन के आर्केगर की कियोड से कहा गया है कि यह कोई पहला मामला नहीं है जिसमें निगम को करोडों रुपे की चपत लगी हो आरे टोल इंप्रा के मामले में भी ऐसा ही हुआ और यहा पार्किंग के ठेकेदार और ठेकेदार द्वारा 6,45,000 की राजी ना दिये जाने को लेकर सवाल उठे क्योंकि मामला विजिलेंस की दहलीस पर पहुच गया निगम कमिशनर अनेदेता मित्रा ने टेंडर प्रक्रिया को लेकर अजीब जबाब दिया उन्होंने टेंडर प् मालूम नहीं हाउस अगर चाहेगा तो टेंडर बनाने की प्रक्रिया स्मार्ट सिटी को दे दी जाएगी या निगम के पास रहे इस पर फैसला हो उन्होंने कहा कि पार्शात गुरुबक्ष रावत में तो मीटिंग में पार्किंग के टेंडर स्मार्ट सिटी लिमिटेट क को देने की बात उठाई नए सिरे से रेवलिशनरी वे में ही लेके आया जाए जो प्रस्ताव था वो अगले हाउस में कम्प्लीटली लेके आना था इन फाक्त मेरा प्रोपोजल वही था जो गुर्बक्ष मैडम कह रहे थे कि चंडिगर स्मार्ट सिटी को इसका टेंडर ड बात है पुराने टेंडर में देड़ करोड सवा करोड ऐसे कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट्स रखे गये थे जिसकी वज़े से पैसे रिकवर नहीं हो सके मेरा प्रस्ताव यह था जो हमने अगले हाउस में आपको देना था कि अकाउंट भी जो है वो साजा हो और हमारे अकाउंट में सीधी तरह से पे टी यह किसी और उपिए के तहरक है और उसमें से कौंट्राक्टर को उसके सर्विस में पैसा जाए ना की कौंट्राक्टर के पास पैसे आए और हो हमारे पास मंतली फीज जो है डिपॉसित किया जए हैं होवेवर टेंडर बनाना आरेफपी बनाना ना हमारे स्टाफ के कॉंपटेंस में है इट टेक्स लॉट आफ एक्सपर्टाइज ताज़ा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकाश टीवी और बेल आइकन धबाना ना भूले